बाई आज के वीडियो में हम compare करने वाले Mediatek Helio P60 को Snapdragon 665 से Midrange अगर section की बात की जाए तो बाई दोनों ही processor सबसे ज़्यादा हमको देखने के लिए मिलता है अगर बात की जाए Mediatek Helio P60 की तो Realme 3, Realme 3i, Oppo F9 इन सारे phone में आपको Mediatek Helio P60 देखने के लिए मिलता है और Snapdragon 665 की अगर बात की जाए तो Realme 5, Realme 5S, Redmi Note 8, Mi A3 इन सभी phone के अंदर आपको Snapdragon 665 processor देखने के लिए मिलता है बाई दोनों ही processor अपने आप में बहुत popular processor है तो इस वीडियो के अंदर करते हैं हम compare और देखते हैं दोनों में से कौन सा processor है बैटर फटावट्सिस comparison को स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है यश और ProTech Village चैनल में आपका स्वागत है बाई सबसे पहले बात करते हैं CPU fabrication process की तो यहाँ पर Mediatek Helio P60 को process किया गया है 12 nanometer technology पर वही पर Snapdragon 665 को process किया गया है 11 nanometer technology पर यहाँ पर यह जो nanometer में technology होती है यह होता है बाई प्रोसेसर के semiconductor का size और जितना कम यह size होता है प्रोसेसर उतना better perform करता है उतना कम heat होता है और battery consumption भी उतना ही कम होता है तो CPU fabrication process के मामले में Snapdragon 665 better लगता है यहाँ पर Mediatek Helio P60 से बाई अगर बात की जाए CPU number of cores की तो दोनों ही प्रोसेसर यहाँ पर 64 bit के octa core प्रोसेसर है यानि कि यहाँ पर दोनों ही प्रोसेसर में आपको multitasking के लिए और task distribution के लिए 8 heart core देखने के लिए मिलते है बाई अगर CPU clock speed की बात की जाए तो Mediatek Helio P60 के अंदर आपको 4 core मिलते है performance के लिए ARM Cortex A73 वाले जहाँ पर maximum clock speed आपको मिल जाती है 2.0 GHz की साथी में 4 core मिलते है efficiency वाले जहाँ पर आपको मिलता है ARM Cortex A53 CPU जहाँ पर maximum clock speed आपको मिल जाती है 2.0 GHz की Snapdragon 665 के अगर बात की जाए तो Mediatek Helio P60 की तरह ही performance के लिए आपको यहाँ पर 4 core मिलते है Cortex A73 वाले जहाँ पर clock speed भी आपको मिल जाती है 2.0 GHz की लेकिन जब efficiency core की हम बात करते हैं तो हमको यहाँ पर cores को वही मिलते है ARM Cortex A53 वाले 4 लेकिन clock speed आपको यहाँ पर कम होके मिल जाती है 1.8 GHz की अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो efficiency core है अगर उसमे clock speed आपको थोड़ी सी कम मिलती है तो यहाँ पर आपका बैटरी का यहाँ पर अगर हम बात करें Snapdragon 665 के बारे में तो यहाँ पर आपको Qualcomm की तरफ से Adreno 610 GPU देखने के लिए मिलता है जहाँ पर clock speed आपको तकरीबन मिलती है 600 MHz तक की तो GPU के मामले में यहाँ पर बैटर लगता है MediaTek का Helio P60 बैए अगर camera support की बात की जाए तो MediaTek Helio P60 के अंतर आपको dual camera का support मिल जाता है 24 प्लस 16 megapixel तक का वही पर अगर आप single camera की बात करें तो यहाँ पर maximum lens size आपको मिल जाता है 32 megapixel तक का Snapdragon 665 के अगर बात की जाता है तो यहाँ पर आपको 16 प्लस 16 megapixel तक का dual camera का support मिल जाता है यहाँ पर आपको frame rate मिलता है 30 fps का अगर हम single camera की बात की जाता है 30 fps पर तो यहाँ पर आपको support मिल जाता है maximum 25 megapixel तक की camera का और maximum lens size जो support करता है Snapdragon 665 वह हो सकता है 48 megapixel तक का camera support के मामले में clear winner यहाँ पर निकल के आता है Snapdragon 665 बाइगर video capture resolution की बात की जाए तो media tech Helio P60 के अंदर आप full HD प्लस video record कर सकते है 1080 pixel पे जहाँ पर आपको frame rate मिल जाता है 30 fps का वहीं पर अगर हम Snapdragon 665 की बात करें तो यहाँ पर आप 4K वीडियो record कर सकते है 30 fps पर और अगर हम बात करते है slow motion वीडियो की तो 1080 pixel पे आप slow motion वीडियो record कर सकते है वहाँ पर आपको frame rate मिल जागा 120 fps का और अगर आप 720 पिक्सल पर video record करते है slow motion में तो frame rate आपको मिल जाता है 240 fps का वीडियो capture resolution के मामले में भी clear winner यहाँ पर निकल कियाता है Snapdragon 665 भाई अगर डिस्पले सपोर्ट की बात की जाए तो Media Tech Helio P60 के अंदर आपको मिल जाता है full HD plus display का support जहाँ पर maximum resolution हो सकता है 1920 by 1200 पिक्सल का Snapdragon 665 के अगर बात की जाए तो यहाँ पर भी आपको full HD plus display का support देखने के लिए मिलता है लेकिन यहाँ पर resolution आपको मिल जाता है 25 20 by 1080 पिक्सल का Display support के मामले में भी थोड़ असा आगे निकलता हो दिखता है यहाँ पर Snapdragon 665 बात की जाए भाई RAM support की तो Mediatek Helio P60 के अंदर आपको dual channel LPDDR4X RAM का support देखने के लिए मिलता है जहाँ पर maximum RAM size हो सकता है 8 GB का और maximum RAM frequency आपको यहाँ पर मिल जाती है RAM support के मामले में भी यहाँ पर Snapdragon 665 आगे निकल जाता है Mediatek Helio P60 से भाई अगर storage support की बात की जाए तो दोनों ही processor के अंदर आपको EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों का support देखने के लिए मिलता है अब भाई ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि अगर आपको ऐसा phone लेते हैं जहा यहाँ पर आपको मिलता है UFS 2.1 वाला storage support तो वो better होता है EMMC 5.1 से क्योंकि UFS 2.1 में आपको better read write की speed देखने के लिए मिलती है तो यहाँ पर अगर दोनों processor की बात की जाए तो storage support की मामले में दोनों ही processor यहाँ पर same है वाई अगर LTE modem की बात की जाए तो Mediatek Helio P60 के अंदर आपको integrated 4G LTE modem देखने के लिए मिलता है जहाँ पर downlink के लिए आपको मिल जाता है CAT 7 modem CAT 7 modem की जो download speed है वो आपको maximum मिल जाती है 300 Mbps तक uplink के लिए आपको यहाँ पर मिल जाता है CAT 13 modem जहाँ पर maximum upload speed आपको मिल जाती है 150 Mbps तक Snapdragon 665 के अगर बात की जाता है तो यहाँ पर आपको Qualcomm का Snapdragon X12 LTE modem देखने के लिए मिलता है जहाँ पर downlink के लिए आपको एक better modem मिल जाता है CAT 12 वाला और जहाँ पर आपको download speed मिल जाती है maximum 600 Mbps तक अप link के लिए आपको यहाँ पर भी CAT 13 modem देखने के लिए मिलता है जहाँ पर maximum upload speed आपको मिल जाती है 150 Mbps तो LTE modem के बारे में अगर बात की जाता है तो Snapdragon 665 में आपको better download speed देखने के लिए मिलती है इसलिए यहाँ पर भी LTE modem के मामले में winner निकल के आता है Snapdragon 665 बाई अगर दोनों processor के Geek Band score की बात की जाए तो Mediatek Helio P60 को Single Core में मिलते है 1420 पॉइंट महीपर Snapdragon 665 को Single Core में मिलते है 1526 पॉइंट तो यहाँ पर Single Core के मामले में winner बनता है Snapdragon 665 बात की जाए Multicore की तो यहाँ पर Mediatek Helio P60 को Multicore में मिलते है 5070 पॉइंट महीं पर Snapdragon 665 को Multicore में मिलते हैं 5600 पॉइंट तो यहाँ पर भी winner निकल के आता है Snapdragon का 665 भाई आखरी में बात कर लेते हैं दोनों processor के launch date की तो यहाँ पर Mediatek Helio P60 को launch किया गया था 26 परवरी 2018 को महीं पर Snapdragon को launch किया गया था हाली में 9 April 2019 को तो Mediatek Helio P60 जो है वो तक्रीबन 2 साल पूराना processor हो चुका है लेकिन Snapdragon 665 भाई बहुत ज़्यादा latest processor है तो भाई यह था comparison Mediatek Helio P60 का Snapdragon 665 से और comparison का conclusion अगर मैं बता हूं तो clear winner निकल के आता है Snapdragon 665 भाई बैटर CPU मिलता है आपको यह आपको बैटर RAM frequency देखने के लिए मिलती है एक बैटर fabrication process देखने के लिए मिलती है 48MP camera का support मिलता है तो भाई बहुत सारी चीज में Snapdragon 665 आगे है तो अगर P60 से अगर compare किया जाए तो 665 winner निकल के आता है इस comparison का तो भाई इतना ही ता बस इस comparison में अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe नहीं किया भाई चैनल को subscribe कर देना बेल आइक ओन दबा देना और वाला option से लेट कर लेना ताकि मेरे वीडियो के notifications पहुंच जाएं आपको तुरंत से मैं मिलूँ आप से किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई